Hello student, मैं Shankar Kumar, स्वागत है आप सभी का जादूगर math में। ये जो है class 10th का 2nd terminal का ओरिजिनल question paper लेकर के आए हैं। ये जो ओरिजिनल question paper है आप जो यहाँ पे देख रहे हैं, ये ओरिजिनल question paper है। ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव जो है दोनों साथ ही लेकर के सॉल्व करके आए हैं। तो वीडियो में एंड तक आपको बने रहना मेरे डियर स्टूडेंट। ये social science का जो है आपको 80 में 80 मार्क लाना है और 80 में 80 मार्क आपको जो यहाँ से आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ओरिजिनल question paper है, इसे फेक मत समझना। यहाँ पे बहुत बच्चा क्या करता है, एग्जाम दे के आता तब उसको पता चलता है सर जी आप सही बोले थे, ये ओरिजिनल question paper ही दिए थे आप। चलिए यहाँ पे सबसे पहले कहा गया है कि परीक्षार्थी का निर्देश जो दिया गया इसको आपको जो है मतलब इस नियम से चलना है आपको। परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही उत्तर दे, तो अपना शब्द में ही उत्तर देना है। ये जो आप देख रहे हैं, मेजनी का संबंध किस संगठन से था? मेजनी का संबंध किस संगठन से था? अगर आपको आंसर पता तो आंसर दे सकते हैं, साथ ही साथ आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा, इसलिए आप साथ साथ आंसर दे भी सकते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा यानी कार्बोनरी, ऑप्शन इसका यानी सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आप आंसर देना चाहते तो दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना कब हुआ था? तो इसका दो का आंसर हो जाएगा यानी डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी, 1920 ईस्वी में। ये जो आप देख रहे हैं 1920 ईस्वी में इसका स-, अ, सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अ, भारत के लिए पहला फैक्ट्री एक्ट, एक्ट कब पारित किया? तो इसका भी सही आंसर आपको देना। ये देख रहे हैं ये सारा का सारा अगर आप कम समय में पूरा तैयारी करना चाहते हैं तो टोटल का टोटल सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव आपको अभी देंगे। अब सब्जेक्टिव जो है हम कॉपी पे सॉल्व करके लेकर के आए हैं, जो कि बहुत ही ईजी तरह से तुरंत आपको याद भी हो जाएगा और ये सारा का सारा जितना आप देख रहे हैं सबका आंसर शीट आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम लेकर के चलते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते तो ले सकते हैं। देखिए मेरे डियर स्टूडेंट, आपको कंप्लीट करके जाना है और सभी को शेयर भी कर देना ताकि सभी का जो है लाभ हो। वीडियो के लास्ट में जो है आपको ऑब्जेक्टिव का आंसर शीट भी दे देंगे हम, ठीक है। तो ये है इतिहास का यानी सब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि ये ओरिजिनल question paper से ही लेकर के हम सॉल्व किए हैं। तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन बता देते हैं, पहला क्वेश्चन आपका क्या रहेगा वो भी हम बता देते हैं ताकि आपको जो है कंफ्यूजन ना रह जाए। पहला क्वेश्चन रहेगा आपका यानी कि विलियम, अ, के बगैर जर्मनी एकीकरण बिस्मार्क के लिए संभव था कैसे। दूसरा नंबर में रहेगा खूनी रविवार क्या है, रासायनिक हथियारों एवं एजेंट ऑरेंज का वर्णन करिए, 3 नंबर में रहेगा। तो इतना हमको नहीं पढ़ना है, ये क्वेश्चन जो हमारे पास है, वैसे टीचर का कहना था कि क्वेश्चन तुम यूट्यूब पे नहीं डालना, ठीक है। इससे क्या होता है कि टीचर पकड़े जा सकते हैं, तो इसीलिए जो है क्वेश्चन हम आपको पहले फर्स्ट में दिखा दिए। ये जो है ओरिजिनल question paper को ही हम सॉल्व किए हैं, ठीक है। तो आप स्क्रीनशॉट धराधर ले लीजिए और कॉपी में उतार लीजिए। देखिए खूनी रविवार क्या है, 22 जनवरी 1905 को रूस की जार सेना ने शांतिपूर्ण मजदूरों तथा उनके बीवी बच्चों के एक जुलूस पर गोलियां बरसाई, जिसके कारण हजारों लोगों की मृत्यु हो गई या जान चली गई। इस दिन चूंकि रविवार था, ठीक है, इसलिए इसे खूनी रविवार के नाम से जाना जाता है। इतना ठो आप बात लिख सकते हैं। ये इतिहास का दूसरा जो यानी कि इजी था वही क्वेश्चन को हम सॉल्व किए हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन चार को हम सॉल्व किए हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन चार में आपका रहेगा कि असहयोग आंदोलन प्रथम जन आंदोलन था कैसे, ये क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो आपका आंसर यहाँ पे महात्मा गांधी के नेतृत्व में प्रारंभ किया गया असहयोग आंदोलन प्रथम जन आंदोलन था, जिसके मुख्य कारण निम्न है, खिलाफत का मुद्दा, ठीक है। बस आपको इतना ही लिखना मेरे डियर स्टूडेंट, ज़्यादा नहीं लिखना है। इसके बाद यहाँ पे आ जाता है, यहाँ आप देखिए टोटल आपको बनाना होता है तीन क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन? छः नंबर का पूछेगा, तीन क्वेश्चन आपको बनाना होता है, दो बता दिया। अब चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पाँच को हम सॉल्व किए हैं, ठीक है। औद्योगिकीकरण ने स्लम पद्धति की शुरुआत की, ठीक है। मजदूर शहरों में छोटे-छोटे घरों में जहां किसी तरह की सुविधा उपलब्ध नहीं थी रहने को बाध्य थे। आगे चलकर उत्पादन के उचित वितरण के लिए आंदोलन शुरू किए। तो ये बस आपको इतना ही ठो बात को लिखना है, ठीक है। और स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, एक बार रिफ्रेश कर देते। चलिए स्क्रीनशॉट आप बस इतना ठो ले लीजिए और यही आपको लिखना कॉपी में आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। पाँच नंबर में यही पूछेगा क्वेश्चन में स्लम पद्धति की शुरुआत कैसे हुई, तो यही आंसर है आपका, ठीक। चलिए अब नेक्स्ट में चलते हैं। अब आ गए भूगोल में। तो भूगोल में आपको यहाँ पे ध्यानपूर्वक इसको भी कंप्लीट कर लेना मेरे डियर स्टूडेंट, जितने भी है फटाफट एक बार शेयर कर दीजिए। भूगोल में आपको जो है यानी तीन दिन छः नंबर का पूछेगा, कितने नंबर का? छः नंबर का भूगोल पूछेगा। और दीर्घ उत्तरीय भी लास्ट में बताएंगे, दीर्घ उत्तरीय भी पूछता है ना एक एक करके सब में। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए आपको पूछेगा, ये क्वेश्चन नंबर सात में रहेगा, संसाधन निर्माण में तकनीक की क्या भूमिका स्पष्ट कीजिए। तो आपको यहाँ पे आंसर दे दिए हैं, भौतिक एवं जैविक संसाधन दोनों पदार्थ तकनीक के सहारे ही जीवन उपयोगी हो पाते हैं। आदि मानव तकनीक को पाकर ज्ञानी मानव बन गया। पर्यावरण में उपलब्ध पदार्थों का जनप्रिय तकनीक के सहारे जीवन को सुखमय बनाने में मानव सक्षम हो गया। बस आपको इतना ही लिखना मेरे डियर स्टूडेंट, और फटाफट सभी को शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सबसे पहला वीडियो आप तक जरूर पहुंचे। और सभी सब्जेक्ट का डालेंगे जो कि ओरिजिनल question paper यहाँ पे हूबहू आपको मिलता है। चलिए क्वेश्चन आठ में आपका क्या रहेगा, भूगोल में पूछेगा कि फसल चक्रण मृदा संरक्षण में किस प्रकार सहायक है, इसलिए क्वेश्चन बोलते हैं ताकि आपको पता चल सके सर जी, यानी आप जो है सही बोले या गलत। फसल चक्रण द्वारा मृदा के पोषणीय स्तर को बरकरार रखा जा सकता है। गेहूं, कपास, मक्का, आलू आदि को लगातार उगाने से मृदा में हर्ष उत्पन्न होता है। इसे तिलहन दलहन पौधों की खेती द्वारा निपुण प्राप्ति किया जा सकता है। बस आपको इतना ही लिखना मेरे डियर स्टूडेंट। अब यहाँ पे आ जाते हैं।
यहाँ पे 10 नंबर क्वेश्चन सॉल्व किया, यानी जो आ, मतलब इजी था, जिससे मतलब कि आपको सहूलियत हो खोजने में, याद करने में, बस वही क्वेश्चन को हम सॉल्व किए। 10 नंबर में कहेगा जैव विविधता क्या है, यह मानव के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, बस इतना ठो पूछेगा। तो यहाँ पे लिखना आंसर, किसी प्राकृतिक प्रदेश में पाई जाने वाली जंगली तथा पालतू जीव जंतुओं एवं पादपों की प्रजातियों की बहु बहुलता को जैव विविधता कहते हैं। बस इतना ही लिखना मेरे डियर स्टूडेंट। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा के ऑन कर दीजिए। अब अब देखिए यहाँ पे ये है राजनीतिक शास्त्र, ठीक है। राजनीतिक शास्त्र में आपको टोटल जो है आ, दो क्वेश्चन बनाना है, प्रत्येक क्वेश्चन 4 मार्क का रहेगा और दो क्वेश्चन बनाएंगे तो यहाँ पे जो है नहीं 4 का नहीं रहेगा, 2 नंबर का रहेगा, ठीक है, 2 नंबर का। तो दो क्वेश्चन आपको पूछेगा तो दो दूनी कितना हो गया, 4 नंबर हो गया। तो ये 2 नंबर है, बस आपको यहाँ पे इतना ही लिखना है, स्क्रीनशॉट ले लेना है, ज़्यादा पढ़ेंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। चलिए ये क्वेश्चन नंबर 14 में पूछेगा आपको, राजनीतिक दलों को लोकतंत्र का प्राण कहा जाता है क्यों, ठीक है। चलिए अब 15 नंबर क्वेश्चन में आपका रहेगा कि दल बदल कानून क्या है, तो आपको यही आंसर देना मेरे डियर स्टूडेंट। यहाँ पे देख सकते हैं दल बदल कानून विधायकों और सांसदों के एक दल से दूसरे दल में पलायन को रोकने के संविधान में संशोधन कर कानून बनाया गया, इसे ही दल बदल कानून कहते हैं। बस मेरे डियर स्टूडेंट इतना ही लिखना है, आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। बहुत मेहनत लगता है, आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं और आप जो है लगातार तैयारी में जारी रखें और जो है बिहार बोर्ड के लिए भी आपको तैयारी करवाया जाएगा। चलिए अब चलते हैं आंसर शीट में। आंसर शीट ऑब्जेक्टिव का जो है टोटल 40 का 40 आप लोग जो है ले लीजिए। ये रहा आंसर शीट, ठीक है, ये आपका आंसर शीट है social science का, जो कि आपको 40 बनाना है। कितना बनाना है, 40 बनाना है। बस आपको यहाँ पे क्या एक का सी हो जाएगा, करेक्ट आंसर है ये, ठीक है। और ये आंसर को हम अपने से आ, मतलब जो है चूज किए हैं, कौन सही आंसर है कौन गलत है। तो 2 का डी आंसर हो जाएगा, 3 का बी होगा, 4 का डी में दीजिएगा, ठीक है। ये आंसर 100% सही है, बाद में आपको जो पछताना पड़ेगा। 5 का ए हो जाएगा, 6 का डी में, 7 का डी, 8 का बी, 9 का डी, 10 का सी। बस आपको जो है कॉपी में इसको नोट कर लेना है, ठीक। इसके बाद 11 का सी, 12 का ए, 13 का डी, 14 का सी, 15 का सी, 16 का सी। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं 17 का सी, 18 का सी, 19 का ए, 20 का सी, 21 का सी, 22 का सी, 23 का बी, 24 का ए। यहाँ पर ये हो गया। अब चलते हैं इधर, ये 100% जो है आपका ये ऑब्जेक्टिव आंसर शीट सही है मेरे डियर स्टूडेंट। 25 का सी, 26 का ए, 27 का बी, 28 का ए, 29 का बी, 30 का सी, 31 का सी, 32 का बी। इसके बाद यहाँ पे 33 का डी है, 34 का बी है, 35 का ए है, 36 का डी, 37 का बी, 38 का डी, 39 का बी, 40 का डी।
ये मेरे डियर स्टूडेंट, आप लोग जो है इसे फेक मत समझना, और एग्जाम दे के जब आएंगे तब आपको पता चलेगा, ठीक है। एक बार मिला लीजिएगा, और वैसे भी क्वेश्चन आपको जो एग्जाम दे करके आएंगे तो आपको हम दिखाएंगे मैच किया कि नहीं किया। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल घंटी को दबा के ऑन कर दीजिए। और जो भी क्वेश्चन यहाँ पे एक सेट और बचा अर्थशास्त्र, ठीक है, तो अर्थशास्त्र में आपको देखिए क्या क्या पूछेगा वो भी बता देते हैं, वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो 17 नंबर में कहेगा कि वस्तु विनिमय प्रणाली क्या है, ठीक है, क्या पूछेगा, वस्तु विनिमय प्रणाली क्या है। अठारह में पूछेगा राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय में अंतर। आज 19 में पूछेगा, मतलब इनमें जो है दो ही क्वेश्चन बनाना है, एक वस्तु और राष्ट्रीय पे, दोनों पे आंसर बना लीजिएगा, नहीं बनाइएगा तो हम वो भी करके दे देंगे। और तीसरा यहाँ पे चौथा बात, आपदा प्रबंधन, आपदा प्रबंधन की आवश्यकता क्यों है ये पूछेगा। और दूसरा सुखाड़ के लिए जिम्मेवार कारकों का वर्णन करें, बस इसमें भी दो ही बनाना है। तो हम दोनों क्वेश्चन में से बता दिए आपको, तो इसका भी आंसर आपको दे देंगे। टेलीग्राम में, टेलीग्राम में आपको पीडीएफ भी सेंड करते हैं, तो जाइए जल्दी से टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए मेरे डियर स्टूडेंट। Thank you, धन्यवाद।